ChalChitra Abhiyaan की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं।
तो पिछले साल से एमएलए सांसद साहब आते हैं हमारे गांव में, कभी कभी आते हैं, कुछ गिने चुने लोगों के ही आते हैं।
हम्म।
वो लोगों के जनसंपर्क, जो गांव के जिम्मेदार, जो आदमी जिम्मेदार हैं इस गांव के, उन लोगों से कभी वो मिले ही नहीं आके।
हम्म। हम्म।
नहीं, नाराज़ तो भाजपा से नहीं थे, पर जो ज़बरदस्ती थोपा जा रहा हमारे से।
हम्म। जी।
हम कह रहे कैंडिडेट बदल दो, कैंडिडेट ठीक नहीं है।
हाँ जी।
रही बात अगर यहाँ कैराना क्षेत्र से मृगांक का टिकट आता तो इकरा हसन की गेलो टक्कर होती गए, लेकिन अब अगर प्रदीप का आया ना तो कोई टक्कर नहीं है, ikra hasan बनेगी। नहीं, लेकिन हम देखेंगे अपने क्षेत्र में कौन काम कराने वाला है। नई उमंग की है, पढ़ी लिखी है, विदेश से एलएलबी करके आ रही, सही इसकी जो रणनीति है वो सही है।
क्यों आप खुश नहीं हैं?
बस जी कुछ आया ही नहीं यहाँ, जैंका नहीं ना स्टेडियम, हर गांव में स्टेडियम मिल रहे जी, यहाँ तो कुछ भी नहीं आया, सरकारी स्कूल में खेल रहे जाकर देख लो।
हम्म। कैसा रहा है पिछले पाँच साल? आप नौजवान हैं, वहाँ पर नौकरी।
पाँच साल हमारे पिछले सब तो खराब रहे।
अच्छा।
ना तो यहाँ गाँव में कुछ भी नहीं होया।
CCA में आपका स्वागत है। हम अभी कैराना लोकसभा सीट के जगनपुरा गांव में हैं। ये गांव मुख्य रूप से एक हिंदू गुर्जर बाहुल गांव है। यहाँ पर लोगों से हम पता करेंगे कि अभी यहाँ पर 24 के चुनाव में वो क्या सोच रहे हैं। भाजपा ने हाल ही में अपने उम्मीदवार प्रदीप चौधरी को घोषित किया है। पिछली बार भी प्रदीप चौधरी यहीं से सांसद बने थे भारतीय जनता पार्टी से। उनके सामने ikra hasan समाजवादी पार्टी से खड़ी हैं। आइए लोगों से बात करते हैं, पता करते हैं कि क्या सोच रहे हैं इस बार चुनाव में। नमस्कार जी, राम राम।
नमस्कार जी।
नाम अपना जी?
बाबूराम।
बाबूराम जी, क्या करते हैं आप?
खेती करा जी।
किसान हैं आप।
हाँ जी।
बाबूराम जी, पिछले पाँच साल कैसे रहे हैं किसानों के लिए?
वो तो महर जी ने पता जी पीछे नहीं मिला हमारा घंटे का, पिछले साल का भी नहीं मिला।
हम्म। हम्म।
हाँ वो तो महर जी ने पता कैसा कट रहे
गंडे का भाव नहीं मिला आपको? एक साल गंडे का भाव पैसे नहीं मिले, भुगतान नहीं हुआ, और भाव भी कितना बढ़ा है पाँच सालों में?
घंटे का बात तो मिल रहा, पीछे नहीं मिल रहे, हाँ जी। वो पाँच में गए तो मैं द, दस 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 साल में दे या बीस रुपये।
दस साल में बीस रुपए बढ़े हैं, और आप भी कह रहे हो ऊपर से भुगतान भी नहीं हो रहा है समय पर।
हाँ ना जी।
यहाँ पर तो वायदा किया था मोदी जी ने कि भाई यहाँ सरकार आएगी तो हम चौदह दिन में भुगतान करेंगे, तो हो नहीं रहा है ये चौदह दिन में भुगतान।
हाँ जी।
अभी तो यो, योगी जी भी यहाँ पर रैली करके गए मुजफ्फरनगर, कह रहे थे दस दिन में अब भुगतान हो जाता है।
अजी चौदह दिन की बात नहीं है, तो चौदह महीने में नहीं दे रहे।
अच्छा,
हाँ पिछले साल का हीप का तो लारा लगा रखे देन तो लगी रही तो बस।
ठीक है।
हाँ
तो आपके लिए ये पाँच साल आप कह रहे हैं किसानों के लिए थोड़े से तकलीफ रही है। अभी आप बताइए, चौबीस में चुनाव अभी होने वाला है, हाल ही में प्रदीप चौधरी का फिर से घोषित किया है यहाँ से टिकट भाजपा ने, आप कहाँ इस बार वोट देने वाले हैं?
हाँ जी। बस जी का तो सोच के बताऊंगा कंगन देनी पड़ेगी।
पिछली बार कहाँ दी थी?
पिछली बार तो दे दी थी मैं प्रदीप ते ही।
माता जी आपका, माता जी आप बताइए, आप भी इसी गांव से हैं, तो प्रदीप का काम कैसा रहा है?
बढ़िया रहा जो न करवाया तो करया।
<laughs>
यहाँ तो आया ही नहीं, वोट लेने के बावजूद यहाँ आया ही नहीं।
आया ही नहीं। अच्छा, पाँच सालों में एक बार भी नहीं आया है।
हम्म नहीं आया।
आपका नाम साहब?
मेरा नाम पप्पू है।
पप्पू जी क्या करते हैं?
मैं तो सिलाई का काम भी करूँ जी, फैक्ट्री में
सिलाई का काम करते हैं।
हाँ हाँ जी हाँ जी।
फैक्ट्री में क्या मजदूरी कर रहे हैं? मजदूरी कर रहे हैं। आप यहाँ मजदूरी कर रहे हैं, पिछले पाँच साल आपके लिए जो खेत फैक्ट्री में मजदूरी कर रहे हैं या आप सिलाई का भी काम कर रहे हैं, कैसे रहे हैं पाँच साल?
बस मैं तो यहीं लगातार यहीं पाँच साल में कुछ बदलाव नहीं आया जी मेरी मजदूरी में।
बदलाव नहीं आया। मोदी जी तो कह रहे थे मैं खुद चाय बेचता हूँ, मुझे तो अच्छी समझ है मजदूरों की क्या ज़िंदगी है, बदलाव नहीं दिखा कुछ?
नहीं जी, मैं यहाँ तो ना तो कोई शौचालय बना जी पाँच साल में मेरे यहाँ।
अच्छा, नहीं बना। हाँ जी,
मेरे यहाँ कोई शौचालय नहीं बना जी मेरे यहाँ।
नहीं बना।
नहीं जी।
तो इस बार आप वोट कहाँ देने की सोच रहे हैं पप्पू?
दोबारा हम प्रदीप से वोट नहीं देने के जी।
नहीं देंगे।
पाँच साल में यहाँ से एक बार भी नहीं आया जी।
अच्छा,
पिछले साल मैंने प्रदीप से ही वोट दी थी जी।
हाँ जी,
पाँच साल में एक बार भी गाँव में नहीं आया जी।
ठीक है जी। साहब आपका नाम?
विजेंद्र जी।
विजेंद्र जी, क्या करें आप?
खेती कर रहा जी।
खेती कर रहे हैं।
जी।
पाँच साल अभी तक तो जिन किसानों से बात हुई है ज़्यादा खुश नहीं लग रहे हैं पाँच सालों से, लेकिन ये किसान सम्मान निधि भी मिलती है, दो हज़ार रुपये आते हैं बैंक में, पाँच सौ रुपये महीने के हिसाब से। आपको लग नहीं रहा है कि ये कुछ इन्होंने अपनी तरफ से मेहनत करी है किसानों के लिए?
नहीं, ऐसा कुछ मेहनत नहीं करी किसानों के लिए। तो किसान तो मजबूर है हर बात के लिए।
हम्म।
किसान के तो खाद के पैसे बढ़ा दिए, पेट्रोल बढ़ा रखे, हर फसल में बढ़ा रखे।
हम्म। हम्म।
किसानों के लिए तो ये देख लो कितने पक, ये जानवर घूम रहे, गाय घूम रहे, बिजार घूम रहे, जो आवारा पशु है, उनके लिए कोई अभी तक उचित प्रबंध नहीं हुआ यहाँ पे।
हम्म। बिजार जो आवारा पशु। हम्म। हम्म।
जितने हुए सरकार ने किसानों के लिए कुछ नहीं किया, बिल्डरों के लिए किया होगा, नौकरी पेशे वालों के लिए किया किया होगा, जो भी किया, किसानों के लिए कुछ नहीं किया उन्होंने।
हम्म। हम्म।
पेमेंट बोल रहे थे कि हम चौदह दिन में दे देंगे, पिछली सरकार में बोलते थे, वो चौदह दिन भी नहीं आई। इस साल एक महीना लेट चला हमारा मिल और फिर उसके बाद मिल गया पेमेंट जो सा अभी जो मिल रहा, पिछले साल का लोगों का अभी तक ऐसे ही वाक्य है, अभी तक वो भी नहीं दिया।
और बड़ा मतलब एक आंदोलन भी हुआ है पेमेंट करवाने के लिए।
तो ऐसा कि ये बातें सरकार को नहीं जाती यहाँ पे इतने दिन से सरकार, ये पश्चिम उत्तर प्रदेश में गन्ना बेल्ट है, ये सरकार को तो सब कुछ पता होगा।
यहाँ तो किसान,
किसानों के लिए तो कोई इन्होंने कुछ किया ही नहीं, अभी तक भी नहीं किया। फसलों के लिए इतना बड़ी कौन सी वो राहत दे दी इन्होंने, कुछ भी नहीं किया।
तो आप कहाँ वोट दे रहे हैं? पिछली बार कहाँ दिया था?
मैं तो इकरा से वोट दूंगा इस बार।
इस बार। और पिछली बार कहाँ दिया था?
हाँ, इकरा से वोट दूंगा। पिछली बार तो सांसद साहब से दिया था, प्रदीप साहब से, BJP को दिया था।
प्रदीप को। इकरा से उम्मीदें हैं आपको?
आप गांव में आए होंगे हमारे, आपने देखा होगा हमारे गांव में पानी भर रहा है जी, आपने खुद देखा होगा पानी भरा हुआ है।
जी। जी। जी।
तो पिछले साल से मान सांसद साहब आते हैं हमारे गांव में, कभी कभी आते हैं, कुछ गिने चुने लोगों के ही आते हैं।
हम्म।
वो लोगों के जनसंपर्क, जो गांव के जिम्मेदार, जो आदमी जिम्मेदार हैं इस गांव के, उन लोगों से कभी वो मिले ही नहीं आके।
हम्म। हम्म।
बस एक दो जगह आते हैं और अपना चले जाते हैं आके, कभी हम ये नहीं कहते आते भी हैं।
तो आप कह रहे हैं आप इकरा के साथ इस बार जाने वाले हैं।
तो जाएंगे जब उन्होंने पिछले पाँच साल में कुछ हमें कुछ ऐसा नहीं दिया कि हम पूरा गांव उनके तरफ वो करें।
हम्म।
इकरा की तरफ जाएंगे हम तो जी पूरे।
इकरा की तरफ के बारे में बताइए, आपको क्यों इकरा की तरफ रुझान हो रहा है? क्योंकि एक मतलब एक महिला है, नौजवान है, क्या आपको उम्मीदें हैं एक नौजवान होने के नाते, क्या वो ज़्यादा ऊर्जा से काम करेंगे? क्या आपको इकरा में लग रहा है कि आप उधर वोट करना चाहते
विपक्ष के रहते रहते भी पहले यहाँ पे मनोवर सांसद जी रहे जैसा, तो उन्होंने तब भी काम करा दिया था।
हैं? जी। जी।
हालांकि हम पहले से ही BJP के रहे, लेकिन वे फिर भी काम कराते थे।
हम्म।
वो नए कैंडिडेट हम ये चाह रहे हैं शायद नई सांसद बनेंगे तो काम करेंगे हमारे यहाँ भी। जिस बदलाव चाहिए इस बारे में हमें तो।
तो आपको बदलाव चाहिए। जी साहब, आपका नाम जी?
नमस्कार जी, संजीव कुमार जी।
संजीव कुमार जी।
जी।
क्या करें संजीव कुमार जी?
कुछ नहीं जी, खाली पड़े।
खाली क्यों पड़े हैं? दो करोड़ नौकरियों का वायदा किया था भाजपा ने, मिलेंगी, आप खाली क्यों पड़े हैं?
वायदा किया वायदा किया था जी, मिली तो है नहीं किसी को शायद।
अच्छा,
हम्म हमारी जानकारी में तो है नहीं।
आप पहले क्या करते थे?
पहले प्राइवेट सर्विस करते थे, छूट गई।
छूट गई क्या वो? या लॉकडाउन के बाद?
कोरोना कोरोना में छूट गई थी।
कोरोना में छूट गई थी, तो उसके बाद कुछ नहीं लग, तो अभी गुजर बसर कैसे हो रहा है?
जी जी जी। उसके बाद कुछ नहीं, बस खेती के भरोसे।
अच्छा, तो राशन नहीं मिल रहा है?
हाँ जी।
पाँच किलो राशन का तो बहुत ढिंडोरा पीटा सरकार ने।
राशन राशन मिलता है, राशन से पेट भर जाएगा तो और भी तो बहुत खर्चे हैं,
हम्म हम्म हम्म।
और बहुत खर्चे हैं।
आप बहुत नाराज़ लग रहे हैं, क्या आप इस बार वोट कहाँ देने की सोच रहे हैं?
नहीं, नाराज़ तो भाजपा से नहीं थे, पर जो ज़बरदस्ती थोपा जा रहा हमारे से।
हम्म। जी।
हम कह रहे कैंडिडेट बदल दो, कैंडिडेट ठीक नहीं है, आम आदमी से नहीं मिल पाते, काम नहीं कर पाते, और ज़बरदस्ती फिर वही थोप दिया तो क्या करें, मजबूर होंगे, नाराज़ हो गए, क्या करेंगे फिर।
हाँ जी। हाँ जी। अच्छा, एक चीज़ बताइए, अगर यहाँ से प्रदीप की जगह मनीष चौहान को टिकट मिलता या मृगांका जी को टिकट मिलता, तब क्या आप फिर भी इनसे इतना नाराज़ होते या फिर आ, सोचते इनको वोट देने का?
जी। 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 हमेशा पूरा गांव भाजपा के साथ रहा, आगे भी भाजपा के साथ ही रहता।
जी। जी।
केवल ये चॉइस थी कि प्रदीप को छोड़कर किसी और का टिकट कर दो।
अच्छा, अब तो प्रदीप घोषित हो चुका है, तो अब क्या सोच रहा है गाँव?
अब प्रदीप घोषित हो चुके, अब कुछ नहीं सोच रहा कि अब तो कहीं नोटा पर दबाना पड़ेगा या कहीं इधर उधर जाना पड़ेगा, क्या करें, मजबूरी है।
नोटा होगा या इधर उधर होगा?
ये तो ज़बरदस्ती होगी मोदी की, जो मैंने बोल दिया उसी पे चलना है, आम आदमी की नहीं सुननी।
हम्म। आम आदमी की नहीं सुननी, अपनी ही कहनी है, मन की बात सिर्फ अपनी करते हैं, आपकी नहीं सुनते हैं।
बस बस बस, हमारी नहीं सुनते हैं, जो कह दिया वही होना है।
ठीक है। हम्म।
हम मरो जाओ, तड़फो जाओ, कुछ ही करो जाओ।
हम्म।
महंगाई देख लो, सिलेंडर पे फिर बढ़ गया, अब कल परसों बढ़े शायद, कल ही बढ़ गए।
हम्म। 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 तो घर का बजट कितना बिगड़ा है?
सारा ही बिगड़ रहा है घर का बजट तो। ज़बरदस्ती खर्चा चला रहे हैं कि दूध बेच के कोई कुछ करके, कोई कुछ करके, दो चार पशु बांध लिए, दूध बेच लिया, नहीं तो अगर खेती का भरोसा खर्चा करें तो होता ही नहीं, चलता ही नहीं घर।
जी, आपका नाम?
ईश्वर सिंह जी।
ईश्वर जी, बताइए आप क्या सोच रहे हैं? आप भी नाराज हैं?
हाँ जी, नाराज़ ही है
नाराज हैं? क्यों नाराज हैं आप?
जी, काम नहीं करे जी हमारे यहाँ कुछ।
हम्म। और आप भी किसान हैं, तो बीजारों से आप भी परेशान हैं?
किसान है जी हाँ, बहुत ज़्यादा जी, बहुत ज़्यादा।
हाँ जी, लेकिन ये तो कह रहे हैं गौ माता की रक्षा कर रहे हैं।
नहीं, गौ माता की तो रक्षा तो कर रहे, अगर गौ माता कहाँ कहाँ लग संभाले जी, दाना होने का ही नहीं।
हाँ।
हम कहाँ जाएंगे?
<laughs> आपके जिम्मे क्यों आ गई सेवा, आप कह रहे हैं?
वही तो जी।
ठीक है,
सरकार बोल रही है कि जैविक खेती कर रहे हैं हम, ये जितने बाजार घूम रहे हो जैविक खेती तो कर रही, ये बताओ रासायनिक खेती थोड़ा ही कर रहे हैं हम, वो जैविक खेती कर रहे।
हाँ जी। <laughs> ये जैविक खेती हो गई, बताइए। हम्म हम्म।
अगर उसका उचित रेट दे दे हमारे से तो वो भी हो जाए।
अरे पचास किलो कट्टा था और चालीस पे टेक दिया,
डीएपी भी आप कह रहे हैं पचास से चालीस किलो का हो गया।
चालीस का कर्जा दाम वही जो के तू
जाम हो गई।
ना, दस किलो कम डीएपी हो गया है जिसको
है फिर
पाँच किलो यूरिया कम हो गया,
लेकर, और पाँच किलो यूरिया कम हो गया, लेकिन रेट वही है।
रेट वही है
तो आप बताइए फिर ईश्वर जी, किधर आप वोट करने की सोच रहे हैं?
पाँच किलो नहीं दस किलो कम हो गया,
जी।
वोट कहाँ सोच रहे हैं?
चालीस का मिला था। हाँ
बस सोचेंगे जी, अभी तो कुछ विचार नहीं है।
अच्छा, अभी सोचा नहीं है। पिछली बार तो आपने दिल से कहाँ दिया था?
दिल से पर बीजेपी को
प्रदीप को दिया था, बीजेपी को, लेकिन इस बार नहीं, इस बार अभी पक्का नहीं है।
ये
पक्का नहीं है जी।
लेकिन हाँ जी।
गांव ही बीजेपी का है जी, लेकिन ये लोग अपने आप ही दूरी बना रहे हैं ना हमसे।
हम्म।
ये गांव ही पूरा बीजेपी का है, लेकिन ये अपने आप ही दूरी बना रहे हैं ना बीजेपी वाले।
अच्छा, दूरी बना रहे हैं। क्या करते हैं श्याम सिंह जी?
जी खेती करे जी।
खेती करते हैं।
हाँ जी।
तो पाँच साल अच्छे रहे हैं किसानों के लिए?
अरे अच्छे कहाँ है तो सबने दिख रहे हैं यहाँ तो किसी सब परेशान है।
बीजार से भी भुगतान भी नहीं हो रहा।
हाँ बाजार से हाँ भुगतान नहीं हो रहा गन्ने का।
ठीक है,
मैन जो है यही है हमारे यहाँ खेती इसकी गन्ने की।
लेकिन ये तो सम्मान, किसान सम्मान योजना दे रहे हैं पाँच सौ पाँच सौ रुपये महीने का बैंक का।
हाँ
पाँच सौ देगा दो हजार
पर, पर
पाँच सौ तो घर छप जाएगा सारा।
महीना दे दे।
हाँ कुछ नहीं क्या हो पाँच सौ में
हाँ।
तो दे दिया आगे सब जब रेट बढ़ी।
कुछ नहीं होता जी।
हम्म।
हाँ जी।
तो ठीक है, आप कह रहे हैं कि ज़्यादा नहीं होगा पाँच सौ में, समझ सकते हैं, क्योंकि आप कह रहे हैं कि भाई डीएपी और यूरिया के रेट इतने बढ़ रहे हैं, उसके हिसाब से वो पाँच सौ रुपये क्या ही है। लेकिन अभी इस बार वोट कहाँ सोच रहे हैं? अब चुनाव आ रहा है,
सोचेंगे इसके बारे में अभी जो है अभी कोई वो नहीं है अभी।
प्रदीप से खुश नहीं हैं आप लोग हैं?
ना जी।
अभी सोचना पड़ रहा है।
सोचना पड़ रहा है।
पिछली बार भी इतना सोचना पड़ा था,
पिछली बार तो नहीं सोचना इतना पड़ा, पिछली बार तो दे दी थी वोट उनको।
प्रदीप को दे दी थी।
हाँ जी वो आए नहीं यहाँ पे, एक बार चुनाव जीत कर आए नहीं यहाँ।
चलो जी, आए नहीं।
हाँ जी।
अच्छा चलिए साथी, अभी हम आगे चलते हैं, गांव के कुछ और लोगों से भी बात करते हैं। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने हमारे लिए समय निकाला। चलिए जी, मिलते हैं। राम राम जी सबको। राम राम जी। आइए। जगनपुरा गांव में ही यहाँ पर बैरागी समाज के यहाँ लोग रहते हैं। बैरागी समाज के लोग ज़्यादातर किसान ही हैं, छोटी किसानी करते हैं। आइए इनसे भी पता करते हैं कि अभी चुनाव में क्या सोच रहे हैं। राम राम जी। जी, चुनाव आ रहा, सबकी राय जाननी, क्या हो रहा? ये जो चौबीस का चुनाव आ रहा, हाँ जी बताइए, क्या आपका नाम साहब?
नाम नोनिमा का दिया का झंका ही नहीं हो यहाँ से जिब बना था वो
अच्छा, प्रदीप आया नहीं कभी पाँच सालों में?
कद आया यहाँ।
अच्छा,
चलो लोग खाल पट जो वहाँ से थाने में।
प्रदीप से लोग काफ़ी नाराज़ हैं, हर जगह की आए नहीं है। जी आपका नाम साहब?
जी, मेरा नाम सतवीर है जी।
सतवीर जी क्या करते हैं?
जी मैं तो कुछ नहीं, खेती बाड़ी का ही काम कर रहे, हमारा काम ही वही है भाई।
खेती बाड़ी कर रहे।
इसमें थोड़ा सा प्रदीप का हो जाओ, मरगांक का हो जाओ, मनीष का हो जाओ, हमें तो कोई लाभ नहीं जी।
हाँ जी,
भाई किसान आदमी ने अपनी हिसाब से अपने उसके खेती बाड़ी के अपनी चीज़ के ही तो पैसे चाहिए, वही हमें मिल नहीं रहा। तो उसमें मनीष का हो, इकरा का हो, हमें किसी का कोई मतलब नहीं। हम तो जहाँ जी आओगी वोट तो देंगे वहाँ। रही बात अगर यहाँ कैराना क्षेत्र से मरगांक का टिका था तो ikra hasan की गेलो टक्कर होती गए, लेकिन अब अगर प्रदीप का आया ना तो कोई टक्कर नहीं है, ikra hasan बनेगी।
ikra hasan जीतेगी आप कह रहे हैं।
हाँ
ये बताइए, आप यहाँ किसान हैं, पाँच साल आप कह रहे हो, क्योंकि और भी किसानों से बात हुई हमारी आपके यहाँ आने से पहले, भाई गन्ने भुगतान को लेकर, गन्ने की रेट को लेकर लोग काफ़ी नाराज़ हैं, साथ में मतलब बीजार जो घूम रहे हैं। लेकिन आप फिर अगर प्रदीप की नहीं होती, क्योंकि पाँच सालों से आपके लिए कितनी मुश्किल रही है पाँच साल किसान होने के नाते?
पाँच साल में ये मुश्किल रही जी। मेरे यहाँ तो जो काम करा बाबूजी ने करा, उसके बाद में एमपी साहब भी ठीक रहे, पर दंगा फसाद नहीं हुआ।
ठीक है जी।
वो तो ऊपर ली चलो योगी जी की मेहरबानी है, हम ये नहीं कहते कि भाजपा सरकार गलत है, लेकिन कुछ नीति उनकी जैसा किसानों के हक में, भाई वे व्यापारियों से तो बढ़ावा दे रहे, लेकिन किसान आदमी का तो गन्ने का पेमेंट है, बिजली के बिल है। अब एक अंदाजा लगाओ, मेरी इनकम है डेढ़ लाख रुपए सालाना, उसमें हमने पचास हज़ार रुपये या पच्चीस हज़ार रुपये तो दे दिए बिजली का बिल, उसमें पेमेंट हमारा टाइम पे नहीं मिलता, ब्याज पर ले लेगा देगा कुछ बीस पच्चीस हज़ार रुपये ब्याज के चले गए।
हम्म हम्म
लड़की की या घर का जो खर्चा है वो तो चलाने में हमें बहुत दिक्कत हो रही है जी। अब
सिलेंडर भी महंगा हो गया, खाना पीना।
सारी चीज़ महंगी है जी।
हाँ, तो ये बताइए, आप कह रहे हो कि सारी चीज़ महंगी हो गई है, लेकिन <clears throat> साथ में आप कह रहे हैं कि लागत भी बढ़ गई, रेट पर पैसा टाइम पर नहीं मिल रहा, भुगतान नहीं हो रहा।
हाँ जी,
तो पाँच साल पहले आपने क्या प्रदीप को वोट किया था? क्योंकि पिछली बार भी तो यहाँ से मृगांका जी को वोट नहीं मिला, टिकट नहीं मिला था।
हाँ प्रदीप से ही कह रहा था जी, लेकिन किया था यही अपने क्षेत्र कुछ काम करे।
हम्म
अब पाँच साल तक मेरे क्षेत्र में इसमें प्रदीप चौधरी इधर आया नहीं जी। अगर ब्याह शादी में मरगत भी किसी का हो जाए तो सभी आदमी आ जाएं सतवाना देने के लिए, लेकिन प्रदीप आज तक नहीं आया कहीं भी।
बिल प्रदीप आए।
यह खूबी थी बाबूजी में, वे हर एक जगह जाते, उस क्षेत्र में भी, गंगोह इलाके में भी और कैराना क्षेत्र ने भी सबने संभाल कर रखे थे।
तो इस बार क्या सोच रहे हैं आप, कहाँ वोट देने की सोच रहे हैं? आप तो कह रहे हैं इस बार इकरा बहुत आगे निकल गई।
इस इकरा वाकई आ गया है जी।
आगे है।
हाँ ये ठीक है, वो तो एक इनकी भाई हिंदू गुज्जर हो या मुस्लिम गुज्जर हो, भाई भाई बतावे सभी आग भाई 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 है, हमने उस बात पे नहीं, लेकिन हम देखेंगे अपने क्षेत्र में कौन काम कराने वाला है। नई उमंग की है, पढ़ी लिखी है, विदेश से एल एल बी कर के रही, सही इसकी जो रणनीति है वो सही है, सोच विचार जो है इसके, कहीं दंगा फसाद नहीं है, कोई वो नहीं।
हम्म।
इसका भाई है नईद, उसने भी दबा कर रखा है।
तो जी राम राम जी।
राम राम जी।
जी मैं पूछ रहा, चौबीस का चुनाव आ रहा, क्या रुझान लग रहा है? यहाँ पर लोग थोड़े नाराज ही लग रहे हैं कि प्रदीप को टिकट मिल गया।
पूरे नाराज हैं।
अच्छा,
हाँ बिल्कुल नहीं देते प्रदीप चंद देने का कोई यहाँ।
ये किस बात की नाराजगी है कि काम करने ही नहीं आए यहाँ पर पाँच साल?
हमारी आदत खराब हो रही, हमारी
एक मिनट, एक मिनट। हाँ जी।
हमारी आदत खराब हो रही।
अच्छा।
हमें ऐसे ऐसे नेता देख रखे हैं यहाँ, मुनव्वर हसन, बाबूजी हुकम सिंह जी, अब वो उन पर खरा नहीं उतरते उस पर। हमारी उस बात यह है असली।
अच्छा, वो मेहनत नहीं करते उतनी।
मेहनत नहीं करवाए होती, दुख सुख में आना जाना, गांव में आवे,
हाँ
हाँ जी हाँ।
वो नहीं है बिल्कुल भी।
भाई, अपने एक नेता से उम्मीद है कि हमारे बीच में समय बिताएं, हमारे दुख सुख में साथ आए।
ये बिताओ तेरा पहले वाले, या हमारी आदत खराब हो रही है, या उस पर पूरी होती नहीं।
हम्म। अच्छा, तो कह रहे हैं पहले के नेताओं ने यहाँ पर इतना इनके बीच में दुख सुख में रहे हैं कि अब बुरा लगता है जब नेता कहीं नजर नहीं है।
या हमारी आदत इतनी खराब कर रखी ना पहले वाले नेताओं ने, अब उन पर हमारी पूर्ति होती नहीं।
हाँ जी। तो आपको उम्मीद है कि इकरा वो पूर्ति करेगी?
इकरा तो खूब दुख सुख में आवे जावे, वो तो वो तो दुख सुख में आवे जावे।
हाँ वह तो करेगी जी, मरगांग का भी करेगी जी।
दुख सुख में आती है।
हाँ खूब,
ये मतलब कहीं ना कहीं उनके पिताजी की कहीं उनके अंदर गुण है, आपको लग रहा है?
वो तो बहुत ही अच्छे थे।
हाँ जी।
हाँ उतने गुण तो किसी में भी नहीं होते जितने उसमें थे।
हम्म। मुनव्वर साहब में जो थे।
हाँ
ठीक है सर। जी आर्य साहब बताइए, अब आप थोड़े से।
कहना है ना तो वही कहना।
अच्छा, <laughs> इनका वही कहना है, इन्होंने तो घोषित कर दिया। चलिए कोई नहीं, आप अपनी बात रखिए, लोकतंत्र में बात रखनी बहुत।
देखो जो विकास की बात है, विकास भारतीय जनता पार्टी को प्रदीप चौधरी को वोट नहीं पड़ रहा, वोट योगी मोदी को पड़ेगा।
आप ठीक है, विकास के हिसाब से आप किस दिशा में विकास देख रहे हैं, क्या विकास हुआ है? क्योंकि आप आपके हिसाब से थोड़े अगर आप आंकड़े देकर मुझे बताएं।
देखो शामली जिले में सात हाईवे आप देख लीजिए,
हम्म हम्म हम्म
किसी में सत्तर साल में रब में देख लो, जो चालीस साल पहले हाईवे बनने चलते, अब हमारे दस साल की सरकार में शामली जिले को हाईवे मिली।
हम्म ठीक है। विकास को क्या हम सिर्फ सड़क के नज़रिए से देखेंगे या महंगाई, रोजगार, बहुत बड़ा सवाल होता है नौजवानों के लिए, इन सारे मुद्दों पर भी आप देख रहे हैं?
देखो उन और सरकारों से ज़्यादा ही रोजगार दिए भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने, जितनी
आंकड़े नहीं कह रहे हैं, खैर, पर आप बोलिए, आप बात रखिए अपनी।
पहले सरकार से ज़्यादा दिए।
हम्म
जितने शौचालय सरकार ने बना दिए सत्तर साल एक तरफ, दस साल एक तरफ, जितने गैस सिलेंडर दिए वे सत्तर साल एक तरफ।
हम्म हम्म बिल्कुल सही कह रहे हैं, गैस सिलेंडर, लेकिन गैस सिलेंडर में भी ये भी बात निकल कर आ रही है, मैं तो आपकी बात को ही आगे लेकर जा रहा हूँ कि बहुत सारे गैस सिलेंडर मिले तो, लेकिन बहुत सारी औरतें कह रही है अब हम वापस मिट्टी के चूल्हे पर आ गए हैं।
देखो
सब्सिडी कह रहे हैं ना मिल रही है और महंगे भी हो जा रहे हैं।
पहले बिजली कितनी आती थी ये पूछ लो, अब बिजली नहीं भागते।
हाँ जी।
देखो कुछ मिलने के लिए सारी चीज़ सब्सिडी भी आ रही है, चेक करो तीन सौ रुपये सब्सिडी आ रही।
अभी हम गांव में यहाँ एक वॉलीबॉल कोर्ट है, बहुत सारे नौजवान यहाँ वॉलीबॉल खेल रहे हैं। इनकी गेम को रोकेंगे, हमसे खुश नहीं होंगे लेकिन फिर भी रोकेंगे और पूछते हैं कि अपना मतदान किधर देने वाले हैं। जी सर नमस्कार, दो मिनट आपकी गेम रोक सकते हैं? नौजवान हैं, थोड़ी बात करनी सबसे। चुनाव आने वाले हैं, प्रदीप जी का टिकट घोषित हो चुका है यहाँ पर आपकी सीट से। हाँ जी, तो कौन बात करेंगे? सभी भागे जा रहे हैं मुझे देखकर। हाँ जी साहब नमस्कार, आपका नाम?
अनुज है जी।
अनुज, क्या करते हो?
स्टडी करूँ जी।
कौन से उसमें हो?
एम ए थर्ड सेमेस्टर है जी।
एम ए थर्ड सेमेस्टर है। किस चीज़ में एम ए कर रहे हो?
इंग्लिश से जी।
इंग्लिश से, बहुत बढ़िया। और यहाँ शामली से कर रहे हो, कहाँ से?
कैराना से जी, विजय सिंह पथिक
कैराना से। तो एक स्टूडेंट होने के नाते, नौजवान होने के नाते, पिछले पाँच साल आपके हिसाब से आप लोग के लिए कैसे रहे हैं?
पिछले पाँच साल तो ठीक ठाक रहे जी, जो ऊपर ते देखा है और जो अपना कैंडिडेट देखा है उसके हिसाब से कुछ नहीं होया,
हाँ जी। प्रदीप से आप खुश नहीं हैं? प्रदीप का घोषणा हो गई है टिकट की, क्यों आप खुश नहीं हैं?
कुछ नहीं हासिल होया जी। बस जी कुछ आया ही नहीं यहाँ, झंका नहीं ना स्टेडियम, हर गांव में स्टेडियम मिल रहे जी, यहाँ तो कुछ भी नहीं आया। यूरा सरकारी स्कूल में खेल रहे जाकर देख लो।
हम्म, क्या लग रहा है आपको इस बार?
तो इस बार प्रदीप की कोई उम्मीद नहीं जी यहाँ से।
नहीं उम्मीद है, ठीक है।
नहीं जी, सारी वोट निकल का जाएंगे जी।
आप लोग इतने नाराज क्यों हैं प्रदीप से यहाँ?
नाराज नाराज नहीं है जी, आता नहीं कभी, कभी दुख सुख में कभी वैसे नहीं, कभी नहीं आता जी।
अच्छा, और बाबूजी आते रहते थे?
हाँ वे आते थे, हम उससे खुश हैं इस बात से।
हम्म, हाँ
अगर जो मरगंगा को वोट मिलती, मतलब वो मिलते, टिकट मिलता तो हम देने के लिए तैयार हैं।
हाँ।
तो प्रदीप ने कभी भी हमने आज लोग उनकी सूरत नहीं देखी यहाँ पे।
तो इकरा क्या वो पूर्ति करेगी?
वह आती है जी यहाँ पे, हाँ जी आती है जी, हाँ हम खुश हैं जी।
आती हैं, आप लोग खुश हैं उनसे? ठीक है साहब। आपका नाम साहब?
आकाश चौहान।
आकाश जी, क्या करते हैं?
मैं खेलता हूँ, अभी जॉब कर रहा हूँ सहारनपुर में, फार्मा सेक्टर में
कहाँ जॉब कर रहे हैं? सहारनपुर में। क्या करते हैं? फार्मा सेक्टर में। प्राइवेट है?
जी।
प्राइवेट है। तो ये क्या कैसा रहा है पिछले पाँच साल? आप नौजवान हैं, वहाँ पर नौकरी?
पाँच साल मेरे पिछले सब तो खराब रहे ना, तो यहाँ गाँव में कुछ भी नहीं होया।
अच्छा, ठीक है।
आस पास के गाँव में जल निगम विभाग की तरफ से टैंक भी लगे, यहाँ वो भी नहीं लगा।
हाँ जी। अच्छा।
सड़क भी बनी, यहाँ कुछ नहीं बना। और पैड का तो घेर दी।
हम्म
यहाँ स्कूल में बड़ा खेल रहे हैं, इन बालकों के पास जगह नहीं खेलने के नाम की।
हम्म हम्म
सारी जगह इन्हें ज्ञापन भी दे लिए, कोई सुनवाई नहीं है।
हम्म हम्म
तो फिर हम के क्या करें, हम क्या करें हम ऐसे सांसद का जब मेरी
ओ भाई समझा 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 बात सुन।
हम्म।
सुनवाई नहीं है।
हमारे राजनीति में आम तौर पे जब हम किसी नेता के बारे में सोचते हैं तो थोड़े उम्र दराज इंसान के बारे में ही सोचते हैं। आप लोग नौजवान हैं, मैं इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि इस बार विपक्ष में एक नौजवान कैंडिडेट है और महिलाएं पश्चिम यूपी में भी, पूरे देश में ही एक हद तक कि सार्वजनिक रूप से कम ही इस तरह से पदों पर आती हैं, लेकिन इस बार एक नौजवान महिला पढ़ी लिखी आपके बीच में उम्मीदवार बन के आ रही हैं, उसके बारे में आपको क्या लग रहा है?
जो दो अच्छे नेता हैं यहाँ, जो नौजवान हैं, मनीष चौहान और इकरा हसन है।
हाँ जी, हाँ जी, इकरा ठीक है, मनीष चौहान, हाँ जी,
बाकी सब उम्र दराज भी हो लिए और ना ही उन्हें इतना अच्छा मतलब बोलने का अधिकारी से बात करने का एक्सपीरियंस भी नहीं है।
एक्सपीरियंस, ठीक है। तो आप मतलब मनीष या इकरा इन दोनों में से ज़्यादा प्रेफर कर रहे हैं?
बिल्कुल।
ये तो बिल्कुल क्लियर हो गया जी। हमारी तो यह सोच है जी, जो मरगांव का सिंह को टिकट होता तो एक तरफा उस पर दे जी, यानी जो एक तरफा इकरा पर जाए जी।
हाँ जी, हाँ, इकरा पर जाएगी।
बिल्कुल जी,
और अगर तो आप मतलब ये कह रहे हैं कि अगर मृगांका जी का होता लेकिन तो आपकी मतलब ज़्यादा नाराज़गी फ़िलहाल इस बात से है कि उम्मीदवार आपके मतलब का नहीं है।
हाँ जी बिल्कुल जी।
ललित जी क्या करते हैं?
कितनी कराई
खेती करते हैं। पाँच साल कैसे रहे हैं किसानों के लिए, कैसे रहे हैं? क्योंकि यहाँ गांव में घूमे हैं लोग बेचारों की शिकायत कर रहे हैं, लोग गन्ना भुगतान की शिकायत कर रहे।
हमारी तो सबसे बड़ी समस्या जी गन्ना भुगतान की, और हमारा राजनीति से कोई मतलब नहीं, हमारा टाइम पे पेमेंट हो जाओ वो मतलब है।
हाँ जी, हम्म,
राजनीति तो ऐसे आज वो आ रहा आज वो जा रहा, दूसरा है तो समय है।
ठीक है। तो एक
सरकार अच्छी है अपना, कोई दिक्कत नहीं है, कहीं जाओ कहीं घूमो फिरो कोई टेंशन नहीं।
हम्म तो तो गन्ना भुगतान का क्या रहा है?
सबसे बड़ी गन्ना की समस्या हमारा पिछला पेमेंट ही नहीं आया।
तो अभी आप किसको मतलब क्या प्रदीप के साथ वापस जाएंगे या किसी और को सोच रहे हैं?
प्रदीप हर का तो नाम है जी, देखो किसी का सबसे बड़ी काम तो ऊपर लाया मोदी तो वोट दे पब्लिक इन तक किस्त दे रही, वहाँ दे रही वोट, वो तो बरान है, वो तो मोदी तो ही वोट देनी, पहले भी उससे ही देते आज तो बाद में भी सीधे देनी, और कहाँ देंगे।
अच्छा, तो आप उम्मीदवार नहीं देख रहे, आप मोदी को देखेंगे। ठीक है, ठीक है, ठीक है,
सीधी सी बात है, कैंडिडेट तो नाम मात्र है, कैंडिडेट तो खाली बाबूजी ने देखे थे यहाँ नहीं और किसी ने नहीं देखे थे।
ठीक है,
वो टाइम था तो कैंडिडेट बाबूजी देखे जब पार्टी कोई थी, लेकिन फिलहाल तो मोदी जी का नाम है उसके वो तो
ठीक है। क्या पसंद आया पाँच साल मोदी जी के, दस साल हो गए अब तो, क्या पसंद आया उनके काम का?
पसंद के तो सारे काम अच्छे हो रहे हैं, गुंडा माफिया नहीं है आदमी अपने।
नहीं नहीं सारे मत बोलिए कुछ तो। हाँ, आप कह रहे हैं लॉ एंड ऑर्डर सुधरा है।
हाँ जी अच्छी बात है।
लॉ एंड ऑर्डर तो योगी सरकार का काम है, राज्य सरकार का काम है। आप मुझे बताइए
नहीं उन्हें मोदी ने थोड़ा काम कराया, गैस सिलेंडर भी दिए, रोड भी मोदी जी बनवा रहे, थोड़ा काम है क्या जो किसानों के लिए
सिलेंडर की जो आप बात करें, सिलेंडर के क्योंकि दाम तो लगातार बढ़े जा रहे हैं और बहुत सारे लोग जिनके पास सिलेंडर आया भी था उन हाँ,
सुविधा है। एक बात बताओ, पहले घर में एक बाइक थी, एक घर में चार चार बाइक है तो बेरोजगारी बढ़ेगी, आदमी ने मान लो कुछ तो बढ़ेगा जब इतना खर्चा होगा।
चार बाइकें आ गई हैं।
चार बाइक आ रही अब इन बच्चों में देख लो तो हम दो चार रुपये मिलेंगे नहीं, सब पर बड़े बड़े फोन मिलेंगे हैं।
अच्छा चलो ठीक है, ठीक है,
इस उम्र में तो हमें फोन क्या हुआ कराना ले आते भी घर के खतरा होते,
महंगाई तभी तो खत्म होगी जब जनसंख्या कानून लागू होगा तो जब ही होगी महंगाई का कुछ समाधान, इसका कुछ नहीं होना का।
नहीं इतना तो बढ़ती ही रहेगी।
अच्छा अच्छा चलो
हाँ, जब तक जनसंख्या का नहीं होगा।
हमारा और कोई दिक्कत नहीं है, हमें तो पिछला पेमेंट की समस्या है सबसे बड़ी, हमारा वो समाधान करवाना चाहिए सरकार ने, योगी बाबा जी ने भी और ऊपर लेने भी।
ठीक है। सबसे बड़ा
खास कारण क्या चाहिए अपना टाइम पर भुगतान चाहिए, वो ना मिला तो क्या फायदा उसका।
हम हम जगनपुरा गांव में थे, शामली ज़िले के। ये गांव यहीं से कुछ दूर थोड़ी सी आगे जाके यहाँ पर जहाँ के यहाँ के जो पहले जो सांसद हुआ करते थे बाबू हुकुम सिंह जी, उन्हीं की यहाँ पर आ, एक बड़ा फार्म हाउस है जहाँ पर ये रहते थे। उनकी बेटी भी अभी यहीं रहती हैं, मृगांका जी। यहाँ के लोग उनके काफ़ी करीब रहे हैं, जिसके चलते कई लोग नाराज़ भी लग रहे हैं कि उनको टिकट नहीं मिला। कुछ लोग ऐसे भी मिले हैं जो कह रहे हैं हम उम्मीदवार नहीं देखेंगे, हम सीधा मोदी जी को ही वोट करेंगे प्रधानमंत्री के लिए। खैर, इस बार कैराना की सीट पर काफ़ी हलचल हो चुकी है। आ, इकरा हसन का भी काफ़ी नौजवानों के नाम पर नाम है, लेकिन बहुत सारे नौजवान उसी तरफ मोदी जी को भी बहुत पसंद कर रहे हैं, उम्मीदवार नहीं देख रहे हैं। देखना पड़ेगा क्या होता है, लेकिन ये सीट पर अपनी नज़र ज़रूर गड़ाए रखें। यहाँ पर बहुत बहुत एक तगड़ी अच्छी शायद कांटे की टक्कर हो सकती है। CCA के साथ जुड़े रहे। धन्यवाद। Thank you sir, thank you, धन्यवाद।